अफगानिस्तान जिसे ग्रेव यार्ड ओप एम्पायर का जाता है लेकिन क्यों अगर हम अफगानिस्तान की इतिहास के पन्नों को पल्टें तो उमें पता चलता है कि इस जमीर पर कबजा करने के लिए हर किसी ने कोशिस की लेकिन उन्हें सिर्फ खाले आती लोटना पड़ा एक्जामपल ब्रिटिसर्स जिनने यहां बारे बेजिती और लगातार हार की सिवा कुछ नहीं मिला वही सोविय संग भी 10 साल तक यूद गरता रहा लेकिन फिर भी उसे आरे मिले और अमेरिका भी 20 साल तक अफगानिस्तान में लड़ता रहा और फिर दोहा एग्रिमेट कर के अपनी जान बचा कर भागा तो आकिर क्या कारण थे जिसकी वज़े से अफगानिस्तान को ग्रेव्यार ओप एम्पाइर का आजाने लगा अठार्मी सदि में भार्त के एक बहुत बड़े इसे पर इस्ट इंडिया कमपणी का सासन था वहीं रशियन एम्पाइर भी अपना विस्तार सेंटरल एशिया में कर रा था और ब्रिटिस सर्स को डर लगने लगा था कि यदि रशियन एम्पाइर अफगानिस्तान में अप उस बना कर बेचा इन्होंनों एक साल में अफ़कानिस्तान की कई स्ट्रेट जिक इन्फोर्मेशन के साथ रस्षिन गुपचरों का भी जिकर किया अफ़कानिस्तान में बढ़ते रस्षिन प्रबाव से अंग्रेजियों को अब डर लगने लगा था कि कहीं रस्या अफ़कानिस्तान में ना दाकिल हो जाए वहीं उसमें ब्रिटिस इंडिया के गवर्णर जनरल लोड ओकलेंड थे और ये अफ़कानिस्तान को एक बफर स्टेट बनाना चाहते थे इसलिए इन्होंने अफ़कानिस्तान के आमेर दोस्त महमद घान की साथ बातची शुरू करी तो दोस्त महमद घान ने लोड ओकलेंड के सामने एक सर्थ रखी कि ये वे उन्हें पिसावर वापस दिलाया जिसे महाराजा रंजीचिया ने अठार सो चौनतिस में अधिकार कर दिया था लेकिन अंग्रेजों के सामने एक बड़ी समस्या थी कि अंग्रेजों ने महाराजा रंजीचिया से अठार सो चौनतिस में ट्रेटी ओप अमरिच सर्थ साइन करी जिसमें महाराजा रंजीचिया ने सतलू जन्यति को अपनी सधन बाउंटर मान दे इसलिए महाराजा रंजीच ये ने बाकी सभी दिशाओं में अपना एंपायर फिलाया और इसी में 834 में पेशावर पर अधिकार किया तो बिरिटी सर्स महाराजा रंजीच ये से ट्रिटी ओप अमरीच सर के नुसार उन्हें पेशावर वापस देने के लिए केसे कह सकती थी इसकान दोस्त ममद और लोड ओकलेंड के बीच जो बाचीत हो रही थी वो फेल रही तो दोस्त ममद ने रश्या की तरब अपना रुक किया तो लोड ओकलेंड को लगा कि रश्या अफ़कानिस्तान में दाखिलो इससे पहले इम अफ़कानिस्तान पर कबजा कर देते हैं तो इस तरह फश्ट एंगलो अफ़कान वोर का मेदान त्यार हो चुका था इसलिए अंग्रेजों ने अफ़कानिस्तान पर आकर्मन करने के लिए महराजा रंजीत्षियां से पंजाब से होते हुए खेबर दर्य से अपनी सेना ले जाने को कहा लेकिन महराजा रंजीत्षियां ने मना कर दिया तो ब्रिटिसर्स अफगानिस्तान पर आफकरमन करनी के लिए कोई दूसरा रास्ता ढूंडने लगे और वो दूसरा रास्ता था बोलन पास इसलिए ब्रिटिस सेना कवेटा से होते हुए कंदार गजनी और फिर काबूल पर कबजा कर दिया और दोस्त मुमद घान को अटाकर सहसुजा को गर्दी पर बठाये गया लेकिन अफकानिस्तान के लोगों की नचरों में सहसुजा एक कटपुतली राजा था इसकान इन्होंने अठार सो इक्चारिस में अंग्रेजों के खिलाब विद्रो कर दिया जिसमें सिर्फ एक व्यक्ति जिंदा बचा और बाकी सभी लोग मारे के और इस इंसिदेंट ने अंग्रेजों के बीचे के डर पैदा कर दिया वहीं फिर दोस्त मुमद खान फिर से अफकानिस्तान का आमीर बन गया फिर 878 में रस्या ने अपना डिपलोमेट बेचा तो अफकानिस्तान में बढ़ते रस्याट पर भाव को देखते वे अंग्रेजों ने भी अपना पर्मानेट अंबेस्टर बेचा लेकिन अफगानिस्तान की आमीर सेर अले ने उन्हें वापस लोटा दिया और यही कारण बना सेकिंड एंगलो अफगान वोर का फिर जब ब्रिटे ने अटेक किया तो सेर अले ने रश्या से मदद मांगी ज कबूल में ब्रिटिस रीपरजेन्टिव की हत्या गळदी तो अंग्रेजों ने फिर से अफगानिस्तान पर आक्रमन किया और इस बार अप्दूर्यमान खान को आफगानिस्तान का आमीर बनाया गया मेंग और इस नहोंने जर्श्या ने अफगानिस्तान पर ब्रिटिस प्रभाव को एक्सेप्ट कर दिया। तो अफगानिस्तान की अमीर हभीबुल्ला खान ने जब इस कन्वेंशन की सर्तों को पड़ा तो वे अपमानित और करोधित हुए। क्योंकि इस एंगलो रूसी कन्वेंशन में अफगानिस्तान की अमीर को बाहर रखा गया। क्योंकि उस समय अफगानिस्तान की जो विदेश नीती थी उसे अंग्रेजी डिसाइड कर रहे थे। और इसके बाद अमनुल्ला अफ़कानिस्तान के अमीर बने तो इन्होंने 6 मई 1919 को ब्रिटिस इंडिया पर आकर्मन कर दिया और इस तरह थर्ड एंगलो अफ़कान वोर शुरू हो गया फिर 8 अगस्ट 1919 में ट्रिटी ओपेशावर साइन हुई और फिर अफ़कानिस्तान को ए स्टाइल रिफॉम और गर्ल एजुकेशन के कान एक्स्ट्रीम इसलामिक लिडर से उन्हें बारिविरोध का सामना करना पड़ा इसकान अफ़कानिस्तान में सिविल वोर शुरू हो गया और फिर मौमद जहिर सा अफ़कानिस्तान के राजा बने वही इस समय सेकेंड जिसमें दोनों सूपरपावर याने USA और USSR पूरी दुनिया में अपना इन्फलेंस बढ़ाना चाहते थे और इस समय अफगानिस्तान में एक कम्मिनिस्ट पार्टी थी पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ओफ अफगानिस्तान वही सोविय संग की कम्मिनिस्ट सरकार फिर 1933 में जहिर सा इटिल गए तो पिछे से मुहमद दाउद खान ने मिलेटरिल कू किया और रीपबलिक ओप अफगानिस्तान की स्तापना की वही खुद को अफगानिस्तान का प्रेसिडेंट गोसित कर दिया और फिर बन पार्टी सिस्टम लागू किया तो दाउद खान क के खिलाब अफगानिस्तान में प्रोटेस्ट होने लोगे और बाद में सोर रेवलिशन हुआ जिसमें नूर मुहमद तारिकी अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट बने और डेमोकरिक के रीपबलिक ओप अफगानिस्तान की स्तापना हुई इनका जुकाव सोविय संग की तर रहा था तो ये अमेरिका के लिए कोई अच्छी न्यूज नहीं थी क्योंकि इस cold war में एक और देश सोविय संग के गुट में चला जाएगा तो अमेरिका कहां पिछे रहने वाला था वही नूर मुम्मत तारिकी ने अफगानिस्तान में modernization की काम शुरू किये जिसमें girl education के साथ अफगानिस्तान में land reform लेकर आई इस करण अफगानिस्तान के जो बड़े land owner थे और extreme Islamic leader इस communist सरकार के खिलाप हो गए वही इस समय अफगानिस्तान की सरकार में भी सत्ता के लिए संगर्ष चल रहा था और फिर October 1978 में अफ़िजुल अमीन ने नूर ममध तारिकी की हत्या कर दी तो सोविय संग को अफगानिस्तान अब अपने आचे निकलता नजर आ रहा था तो इन्होंने अफगानिस्तान पर आकरमन किया यहाँ पर सोविय संग का मकसद अफ़कानिस्तान में कमिनिट सरकार को बनाय रखना था लेकिन सोविय संग को पता नहीं था कि ये लड़ाई कितनी लंबी चलने वाली है वहीं अब सोविय संग और अफगानीस्तान की कमिनिट सरकार के खिलाफ मुजाइदिनों ने अतियार उठा लिये और अमेरिका इन मुजाइदिनों को फंडिंग और अतियार दे रहा था लेकिन सोवियत संग की रेड आर्मी के लिए अफगानिस्तान की जोग्रोफी सबसे बड़ी समस्या थे अमेरिका ने इन मुझाइदिनों को स्टिंगर मिसालें दी जो सोवियत संग की एरफोर्स पर कहर बनकर भर्षी वहीं ये मुझाइदिन गुरिला वोर में महिर थे तो देखते ही देखते दस साल कब बीट गए शायद सोवियत संग को भी पता नहीं चला और इस युद के दो साल बादी सोवियत संग खुद पंदरा देशों में तूट गया यानि सोवियत अफगान वोर्ड ने सोवियत संग को बरबाद कर दिया जब सोवियत संग ने अफगानिस्तान पर अमला किया तो अमेरिका ने इसे गलोबल सिक्योर्टी और पर्सियन ग्रप में युएस के ओल सप्लाई के लिए एक खत्रा बताया और जो लोग सोवियत संग के खिलाप लेड रहे थे उन मुझाइदिनों को युएसे हर तरफ मदद कर रहा था लेकिन अमेरिका को इस समय जरा सा भी ऐसास नहीं था कि यही मुझाइदिन उसके लिए खत्रा बनने वाले हैं जब अलकाइदा ने युएसे पर 9-11 का अटेक किया तो युएसे ने 9-11 के जो मास्टरमाइंट था उसामा बिन लादेन उसे खत्म करने के लिए ओपरिशन डूरी प्रेडम चलाया जिसके कुछ दिनों बाद ही अमेरिका ने काबूल के साथ कंदार को भी अपने कंट्रोल में ले लिया लेकिन अमेरिका को उसामा बिन लादेन डूंडने में 10 साल लग गए और फिर 2 मई 2011 को पाकिस्तान के एपटाबाद में यूसे ने बिन लादेन को मार गिराया और फिर से अफगानिस्तान में बढ़ती हुई तालिबान की ताकत को देखकर अमेरिका को भी अब समझा जाता है कि अब तालिबान को औराना ऐस समभव है लेकिन इन 20 सालों में यूसे ने 2.3 ट्रिलियन डॉलर खर्च किये और लाकों सोलजर मारे गे लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद भी यूसे तालिबान को खतम नहीं कर पाया फिर यूसे तालिबान के साथ दोहा एग्रिमेंट करके अफगानिस्तान से अपनी जान बचा कर भागता है तब मुझे लगता है कि मुल्ला उमर ने सही का था कि अफगानिस्तान में जो भी आता है वो आता तो अपनी मर्जी से है पर जाता हमारी मर्जी से है